नमस्कार दोस्तों, ये वीक का निफ्टी एनालिसिस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। हम मई महीने की आखिरी हफ्ते में हैं। मार्केट का मोमेंटम कहाँ पे हो सकता है हम ये वीडियो से जानेंगे और ये वीडियो का थंबनेल आप देख सकते हैं, is Nifty showing bullish pattern. दोस्तों मैं ये वीडियो में पूरा एक्सप्लेन करूंगा मैं क्यों ऐसा सोच रहा हूँ। सिर्फ ये मेरा ओपिनियन है दोस्तों, कुछ पैटर्न्स मुझे ऐसा दिखे हैं तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। निफ्टी मुझे बुलिश सिर्फ एक ही सेटअप पे लगा दोस्तों, तो ये गलत भी हो सकता है, लेकिन मैं थोड़ा बुलिश हूँ, वो रीजंस भी आपको साफ-साफ बता देता हूँ। वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपके लिए हर दिन इंटरेस्टिंग लर्निंग वीडियोस लाते रहूँगा। ये जो चैनल है ये तेलुगु और हिंदी दोनों के लिए है। తెలుగు స్టేట్స్ నుండి ఎవరైనా ఈ వీడియోని చూస్తూ ఉంటే మీకు ఏమైనా డౌట్స్ ఉంటే కింద కామెంట్ సెక్షన్లో కామెంట్ చేయండి. మీకు ఇంకేమైనా డౌట్స్ ఉంటే ఇక్కడ డిస్కషన్ ట్యాబ్లో కూడా మీరు మీ కామెంట్స్ని పోస్ట్ చేయొచ్చు. నేను మీ కామెంట్స్కి రిప్లై హండ్రెడ్ పర్సెంట్ ఇస్తాను. तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों last week Nifty analysis video में ये ये वाला वीडियो NIFTY WEEKLY ANALYSIS May eighteen to twenty second, एक बार ये वीडियो को जाके देखिए। वहाँ पे अगर निफ्टी अब से म-, ऊपर की साइड मूव करता है तो वहाँ पे लेवल जो है वो प्लॉट करके है। ये वीडियो में वापस में समझा है तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाता, तो इसीलिए एक बार ये वीडियो को जाके देखिए। जैसा हमने प्लॉट किया है वैसा मार्केट एग्जैक्टली सेम बिहेव किया है। तो एक बार वीडियो को जाके देखिए, आपको अपर लेवल जो भी स्ट्राइक प्राइस है इसमें आप मैं क्लियरली प्लॉट करके बताया हूँ। दोस्तों ये वीडियो में आपको डेली टाइम फ्रेम निफ्टी का मैं दिखा रहा नहीं, सिर्फ वन आवर टाइम फ्रेम में आपको एक्सप्लेन करूंगा। दोस्तों इसका कुछ खास रीज़न नहीं है। लास्ट वीक का देखे तो उसमें मैं डेली टाइम फ्रेम यूज़ किया हूँ, लेकिन ये वीक में ये जो वन आवर का टाइम फ्रेम है ये थोड़ा मुझे क्लैरिटी अच्छा लग रहा है और समझ में भी इसमें ही आ रहा है क्लियरली। ये सिर्फ मेरा ओपिनियन है दोस्तों, कुछ लोगों को वन आवर वन डे का टाइम फ्रेम में अच्छा समझ में आता है और मैं भी यूज़ करता हूँ, लास्ट वीक में भी यूज़ कर रहा हूँ, उसके पहले वीक में भी यूज़ कर रहा हूँ। लेकिन दोस्तों ये वीक अगर लिए तो मुझे वन आवर टाइम फ्रेम थोड़ा बेटर लगा है। Last week Nifty analysis video में 8890 है वो आपको सपोर्ट लेवल दिया हूँ और ये, ये वीक का भी सपोर्ट लेवल है ये ही है। मार्केट इसको सही तरह से फॉलो किया है, इसके नीचे भी गया है दोस्तों, लेकिन वहाँ पे वो फेक ब्रेकआउट था बियर्स को ट्रैप करने के लिए और मैं उसका फ़ायदा भी उठाया हूँ और आपको एक वीडियो के द्वारा उसको शेयर भी किया हूँ।
अगर किसी ने वो वीडियो को देखे नहीं तो, तो ये है दोस्तों वो video finding next day gap up in Nifty. मुझे पहले ही मालूम पड़ गया है गैप अप नेक्स्ट डे हो सकता है और आपका, आपको जो 8890 सपोर्ट लेवल दिया हूँ उसको मिला के और जो next day gap up find out किया हूँ, ये वीडियो को एक बार जाके देखिए, उसका लॉजिक मैं इसमें एक्सप्लेन। दोस्तों अगर आप ये दो ट्रेंड लाइंस को ऑब्जर्व करें तो 8890 और 9125 के बीच में 235 पॉइंट्स का गैप है दोस्तों। तो मार्केट अगर ऊपर की लेवल ब्रेक करता, ऊपर की साइड ब्रेक करता है तो 9125 को ब्रेक करना पड़ेगा और या अगर नीचे की साइड ब्रेक करना है तो 8890 ब्रेक करना पड़ेगा। अगर मार्केट इसके अंदर ही कंसोलिडेशन जैसा यहाँ पे हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऐसा हुआ तो कुछ ट्रेड तो ले नहीं पाते दोस्तों। अगर हम ट्रेड लिए तो भी एक 40-50 पॉइंट्स का ट्रेड ले सकते हैं, उससे ज़्यादा तो उतना सेफ नहीं होता। यहाँ पे कंसोलिडेशन के दौरान आप देख सकते हैं मार्केट जो है इतना वॉलेटाइल है। मार्केट यहाँ से ऊपर जाने के लिए कोशिश किया, वापस एक नीचे डाउन ट्रेंड आया, यहाँ से वापस ऊपर गया है और वहाँ यहाँ से वापस नीचे आया है। कंसोलिडेशन इतना ईजी नहीं होता दोस्तों ट्रेड लेने के लिए। एक चैनल के अंदर अगर ट्रेड होता हो तो वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पे कंसोलिडेशन ज़्यादा है, ये चैनल फॉर्मेशन हम बोल नहीं सकते। तो यहाँ पे भी अगर वही सिनेरियो देखने के लिए मिले तो हमको थोड़ा मुश्किल होता है ट्रेड लेने में। और ये दो लेवल्स को आप पहले ऑब्जर्व कीजिए और जो नेक्स्ट अपर लेवल का ब्रेकआउट अगर आया तो 9260 है। दोस्तों मैं आपको नीचे की साइड में मतलब स्ट्राइक प्राइस का कुछ दे नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मेरा ये वीक के लिए बुलिश है दोस्तों, मैं बुलिश हूँ, तो नीचे की साइड कुछ मैं आपको दे नहीं पा रहा हूँ। मैं एनालिसिस भी नहीं किया हूँ नीचे की साइड, मैं सिर्फ ऊपर की साइड ही किया हूँ और मेरा व्यू जो है दोस्तों वो एक ही साइड रहता है। दोस्तों अगर आप ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें तो मार्केट जो है वो ट्रेंड लाइन को रेस्पेक्ट करते हुए हमको दिख रहा है। तो 8890 नीचे की साइड मैं आपको बताया हूँ, ऊपर की साइड में 9125 रेसिस्टेंस है। अगर मुझे 9125 के आसपास में मार्केट आते हुए दिख रहा है और वहाँ से मार्केट वॉल्यूम्स के साथ उसको ब्रेक करता है तो मैं वहाँ पे 100% ट्रेड लेता हूँ। उसके पहले भी ले सकता हूँ दोस्तों, अगर वॉल्यूम्स बढ़ गए तो मैं 100% उसके पहले भी ले सकता हूँ। 9125 को ब्रेक करने के बाद पहला रेजिस्टेंस जो आता है वो 9260 है। अगर वॉल्यूम्स के साथ ये यहाँ पे भी ब्रेक किया तो मैं वेट करूँगा दोस्तों। अगर यहाँ पे ब्रेक मार्केट ने इसको ब्रेक करके ऊपर गए तो, लेकिन वॉल्यूम जो है वो नीचे जाते हुए मुझे दिखे तो मैं 100% वहाँ पे एग्जिट होता हूँ। अगर market nine nine thousand three hundred के पास भी गया तो मैं उसको, मुझे वो फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मैं सेफ ट्रेड लेता हूँ हर टाइम। तो यहाँ पे मैं एग्जिट होने के लिए चांसेस रहते हैं वॉल्यूम्स अगर नीचे गए तो। दोस्तों फ्राइडे के दिन मैं आपको एक पोस्ट कर रहा हूँ 10:36 को, एक टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट किया हूँ। I found an interesting thing, I will share about it in this week's Nifty analysis video. तो उसके बारे में मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ।
तो दोस्तों ये है वो इंटरेस्टिंग थिंग, ये लाइन जो है वो 100 EMA है, 100 मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल। यहाँ पे आप देखें तो 2008 में पहली बार मार्केट ने इसको टेस्ट करते हुए हमको दिख रहा है और यहाँ पे 5 मंथ्स का कंसोलिडेशन आप देख सकते हैं। इसको कभी भी मार्केट ने तोड़ा नहीं दोस्तों, यहाँ पे ये तोड़ना नहीं होता, ये कंसोलिडेशन होता है, क्योंकि अगर तोड़ना है तो इसके नीचे एक प्रॉपर फुल कैंडल बनना चाहिए। तो हम यहाँ पे देखें तो एक कैंडल भी हमको ऐसा नहीं दिख रहा है और यहाँ पे लाइन को रेस्पेक्ट करते हुए इसको ही पकड़ के बैठा है मार्केट ने। और यहाँ पे पहली बार इसको टेस्ट करते हुए 10 साल के बाद, 12 साल के बाद यहाँ पे टेस्ट करते हुए हमको दिख रहा है। और ये जो कैंडल है इसको वापस टेस्ट करके ऊपर की साइड चले गया है। तो यही एक रीज़न है दोस्तों मैं बुलिश थोड़ा होने के लिए। आपको डाउट आ रहा होगा 100 EMA में तो मैं आपको दिखाया हूँ, 200 EMA में भी आपको मैं दिखा देता हूँ, आपका डाउट भी क्लैरिफाई हो जाएगा। 200 EMA जो है दोस्तों वो 6630.97 प्राइस आपको यहाँ पे दिख रहा है। 200 EMA का प्राइस 6636 है और इसको कभी भी मार्केट ने अभी तक टेस्ट नहीं किया है। तो मार्केट में कुछ भी हो सकता है दोस्तों, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ये लेवल्स फॉलो होते हैं मार्केट मार्केट में अगर कुछ भी न्यूज़ आए तो 100% वहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस काम नहीं करेगा। मैं आपको ये हर वीडियो में बोलने के लिए कोशिश करते रहता हूँ, तो ये बात आप ध्यान में रखिए। टेक्निकल एनालिसिस अगर न्यूज़ हिट होता है मार्केट में 100% वहाँ पे काम नहीं करता है। हमको एनालिसिस के द्वारा ये समझ में आ रहा है कि आज के आज तक मार्केट ने 200 EMA को सब टेस्ट तो नहीं किया है, 100 EMA को ब्रेक नहीं किया है और 200 EMA को टेस्ट नहीं किया है। ये बात आप ध्यान रखिए। ये कैंडल को देखिए दोस्तों, ये कोई भी एक्सपेक्ट नहीं किए हैं और एक्सपेक्टेशन उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाया हूँ एक बार, शायद सेकंड वीडियो है ये चैनल में, उसको जाके देखिए। 2008 से लेके 2020 तक निफ्टी का मोमेंटम क्या है और ये मार्केट फॉल एक्सपेक्टेड है या अनएक्सपेक्टेड है वो भी मैं आपको समझाया हूँ। ये है दोस्तों वो वीडियो, आप यहाँ पे देख सकते हैं detail analysis of Nifty from 2008 to 2020। लेकिन दोस्तों ये तेलुगु ऑडियो में है, आप तो समझ सकते हैं जो भी मैं आपको बताने के लिए कोशिश कर रहा हूँ वो वीडियो में, क्योंकि ग्राफ्स वहाँ पे भी प्लॉटेड है और पूरा डेटा मैं वो ग्राफ में लिख के आपको समझाया हूँ। एक बार समझने के लिए कोशिश कीजिए, आपको 100% समझ में आ जाएगा। ऑडियो बिना ऑडियो से भी आपको समझ में आ जाएगा। एक बार ये वीडियो को देखिए। तो दोस्तों 200 EMA टेस्टिंग हमको आगे वाले आने वाले टाइम ही बताएगा, क्योंकि ये आज तक हुआ नहीं है और ये जो कैंडल है ये भी आज तक बना नहीं है, तो मार्केट में कुछ भी हो सकता है। लेकिन दोस्तों अभी के लिए हम अगर देखें तो 100 EMA जो है वो रेस्पेक्ट करते हुए हमको दिख रहा है और ये वीक के लिए मैं थोड़ा बुलिश हूँ और इसका डेटा पॉइंट्स भी मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूँ।
ये एनएसडीएल वेबसाइट है दोस्तों। मैं इसके ऊपर ये वेबसाइट पे क्या क्या डेटा पॉइंट्स रहते हैं, क्या हमको यूज़ हो सकते हैं, उसके ऊपर भी एक वीडियो निकाला हूँ। वो वीडियो सेक्शन में फोर्टनाइटी सेक्टर बोल के एक वीडियो है, उसको जाके देखे। ये वेबसाइट का पूरा जानकारी उसमें है और एक एक पॉइंट में उसको इसमें एक्सप्लेन एक्सप्लेन किया हूँ। यहाँ पे अगर लास्ट वीक का डेटा एनालिसिस देखें तो एफ़ आई जो है दोस्तों वो इंडेक्स में बाइंग, इंडेक्स फ्यूचर्स में बाइंग किए हैं लास्ट वीक। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बाइंग कॉलम है और ये सेलिंग कॉलम है। बाइंग ज़्यादा है सेलिंग से, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। लेकिन फ्राइडे के दिन वो लोग सेल किए हैं दोस्तों, क्योंकि मैं आपको बोलते रहता हूँ इंडेक्स में कभी भी फ्राइडे के दिन आपका ट्रेड को होल्ड मत कीजिए। मैं लास्ट फ्राइडे भी आपको बोला हूँ, क्योंकि दोस्तों कुछ भी हो सकता है, कुछ भी न्यूज़ आ सकता है। बीच में दो हॉलीडेज आते हैं, सैटरडे और संडे, तो कुछ भी न्यूज़ आ सकता है वो दो दिनों में। मैं आपको लास्ट फ्राइडे भी बोला हूँ टेलीग्राम चैनल पे, आपका ट्रेड इंडेक्स में अगर आप ट्रेड लिए तो होल्ड मत कीजिए, तो यही कारण है। और ये जो लोग फ्राइडे के दिन सेलिंग किए हैं तो वो भी उसी के वजह से हो सकता है, मैं ऐसा मान रहा हूँ। दोस्तों मैं पूरा मेरा एनालिसिस, मेरा ओपिनियन है दोस्तों, ये गलत भी हो सकता है। अगर हम ये महीने का ऑप्शन चेन एनालिसिस किए तो दोस्तों यहाँ पे वेनसडे को प्रीमियम ईटिंग डे होने की चांसेस थोड़ा कम ही लग रहे हैं। वो कल, कल के दिन में हमको समझ में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो स्ट्राइक प्राइस के ऊपर ओपन इंटरेस्ट है दोस्तों हमको उतना ज़्यादा दिख रहे नहीं। तो कुछ लोग मुझे पूछते रहते हैं प्रीमियम ईटिंग डे क्यों नहीं है, तो ये भी एक कारण हो सकता है। पोजीशन जो है वो बड़े प्लेयर्स के द्वारा अगर नहीं बने तो वहाँ पे प्रीमियम ईटिंग डे होने की चांसेस बहुत कम रहते हैं। अगर हम ओपन इंटरेस्ट की बात किए तो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट जो है वो टेन थाउजेंड है ये भी ये महीने के लिए। और उसके बाद जो देखे तो नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है यहाँ पे हम सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट देख सकते हैं, टेन थाउजेंड और nine thousand five hundred call side पे। अगर पुट साइड पे लिए तो नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है वो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट हमको यहाँ पे दिख रहा है। और उसके बाद देखे तो नाइन थाउजेंड सबसे ज़्यादा दिख रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, कहीं भी इससे ज़्यादा तो दिख रहा नहीं। कॉल साइड पे नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और टेन थाउजेंड और पुट साइड पे नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और नाइन थाउजेंड। दोस्तों अगर हम ऑप्शन चेन से देखें तो मार्केट को देखें तो नाइन थाउजेंड से लेके नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है वो एक रेंज बना है। ये महीने के लिए भी इसके अंदर हो सकता है, एक चांसेस है। तो जो मेरा बुलिश पैटर्न है वो मैं फॉलो करूंगा। अगर हम सिंगापुर निफ्टी के बारे में देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी फ्यूचर्स, और यहाँ पे nine zero eight nine हमको दिख रहा है, 48 पॉइंट्स पॉजिटिव में चल रहा है। और फ्राइडे के दिन मार्केट, यूएस मार्केट के बारे में देखें तो कुछ मोमेंटम ही नहीं है। यहाँ पे इतना बड़ा जो एक्सचेंज है और इसमें एट रुपीज़ का मोमेंटम जो है वो कुछ भी नहीं रहता है। तो यहाँ पे भी एक कंसोलिडेशन हम देख सकते हैं और यहाँ पे पॉजिटिव पॉजिटिवनेस हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों जो भी मुझे लगा है ये वीक के लिए मैं आपको पूरा पूरा एक्सप्लेन करने के लिए कोशिश किया हूँ। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों चैनल को थोड़ा प्रमोट कीजिए ताकि मुझे एंकरेजमेंट मिलता है आपके द्वारा। टेलीग्राम और ट्विटर अकाउंट लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके फॉलो हो सकते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपके लिए हर दिन इंटरेस्टिंग लर्निंग वीडियोस लाते रहूंगा। बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ नोटिफिकेशन आपके ऐप में या फिर ईमेल में मिल जाता है। Thank you.